गुड मॉर्निंग। आज का हमारा टॉपिक है हिंदी रीडर का पार्ट 10, राजा के जूते। ठीक है, आइए हम इस लेसन को रीड करेंगे। बहुत समय पहले की बात है, एक राजा और एक था उसका मंत्री। राजा का नाम था अमीर चंद और मंत्री का नाम गरीब चंद था। ठीक है, एक दिन अमीर चंद ने गरीब चंद से कहा, सुनो मंत्री जी, कल हम राज में घूमने निकले तो हमारे पैरों में धूल लग गई। धूल की इतनी मजाल कि वह हमारे पैरों पे लगे। तो यहाँ मजाल मीन्स होता है हिम्मत। ये धूल की इतनी हिम्मत कि वह हमारे पैरों से पैरों में लगे। तुम लोग मुफ्त का खाते हो, इस धूल को, धूल का कुछ करो, नहीं तो तुम्हारी खेर नहीं। यहाँ खेर मतलब होता है कुशल, है ना। राजा की बात सुनकर गरीब चंद घबरा गया और थर-थर कांपने लगा। वह हाथ जोड़कर बोला, महाराज, आप हमारे अन्नदाता हैं। अगर आपके चरणों पर धूल नहीं लगेगी तो हम लोगों को आपकी चरण धू-, धूली कैसे मिलेगी। यहाँ पर थर थर कांपना मीन्स होता है बहुत ज़्यादा डरना, ठीक है। और अन्नदाता मीन्स होता है भोजन देने वाला। तो क्या होता है कि महाराज आप ही हमारे अन्नदाता हैं, आप ही हमारे, हमें भोजन देने वाले हैं। तो ठीक है, फिर यहाँ गरीब चंद की बात सुनकर राजा कुशल हो गया। फिर भी कुछ अकड़ कर बोला, जो भी हो हमें धूल से सख्त नफरत है। सख्त नफरत है, नफरत मीन्स होता है घृणा, ठीक है। तुम इसे पूरे राज्य से हटवा दो, नहीं तो तुम्हारे लिए बहुत बुरा होगा। राजा का ऐसा आदेश सुनकर गरीब चंद की आंखों के आगे अंधेरा छा गया। उसने देश विदेश के सभी विद्वानों से धूल हटाने का उपाय पूछा, लेकिन कोई भी उस, कोई भी उसे सही उपाय नहीं बता पाया। लाचार गरीब चंद ने राजा को खुश करने के लिए एक अनोखा उपाय सोचा। उसने कई लाख झाड़ू खरीदे, खरीदे और उन्हें राज्य की सारी प्रजा में बंटवा दिया। राजा के आदेश का पालन करने के उद्देश्य से राज्य के सभी लोग गलियों, मोहल्लों और झाड़ू में झाड़ू लगाने लगे। इससे इतनी धूल उड़ी कि सूर्य का प्रकाश भी मंद हो गया और राजा खांसते खांसते बहुत परेशान हो गया।
राजा ने गरीबचंद को बुलाया और कहा, मंत्री जी, तुम्हारी व्यवस्था तो बहुत ही बेकार है। धूल हटाने के चक्कर में चारों ओर धूल ही धूल कर दी। अगर दो दिनों में धूल नहीं हटी तो तुम्हें जेल की हवा खानी पड़ेगी। राजा की बात सुनकर गरीबचंद सिर पर पाँव रखकर भागा। उसने हज़ारों भिश्तियों को धूल पर पानी छिड़कने की आज्ञा दी। छिड़काव में इतना पानी खर्च हो गया कि कुओं और तालाबों का सारा पानी खत्म हो गया और चारों ओर कीचड़ ही कीचड़ हो गया। वह अलग राज्य के लोग प्यास के मारे मरने लगे। फिर राजा ने गरीबचंद को एक बार फिर डांटा, तुमने तो हमें बर्बाद कर दिया। तुम जैसों को तो सूली पर चढ़ा देना चाहिए। सारे राज्य में यह क्या कीचड़ ही कीचड़ कर रखा है। तो घबराए गरीबचंद ने तुरंत योग मंत्री की एक बैठक बुलाई। मंत्रियों ने गरीब चंद को यह सलाह दी कि अगर राज्य की पूरी धरती को चमड़े से मढ़ दिया जाए तो धूल से बचा जा सकता है। गरीब चंद्र की यह सलाह राजा को बताई। राजा को यह बात ठीक लगी और उसने देश के सभी कर्म, चर्मकारों को बुलाया। चर्मकारों को जब पता चला कि उन्हें सारे राज्य की धरती को चढ़ाना है तो वो बुरी तरह घबरा गए और राजा से बोले, महाराज, ना तो हमारे पास इतना चमड़ा है और ना ही इतनी शक्ति कि हम पूरे राज्य की धरती को मढ़ सकें। तभी एक बूढ़ा चर्मकार बोला, महाराज, मैं एक उपाय बताऊँ बताऊँ? तो यहाँ पर चर्मकार से मतलब है चमड़े की वस्तुएँ बनाने वाले से, ठीक है। अब है चर्मकार को जब पता चला कि उन्हें सारे राज्य की धरती को चमड़ा धरती को मढ़ाना है तो उसने एक उपाय बताया, ठीक है। फिर राजा बोला, तुम क्या बताओगे? विद्वान की पूरी सभा तो इतना हल बता नहीं पाई। तुम आए हो। बूढ़ा चर्मकार बोला, आप आज्ञा तो दी कीजिए। तो राजा ने उसकी बात मान ली। बूढ़े चर्मकार ने अपने झोले में से मुलायम चमड़े का एक टुकड़ा निकाला और उससे एक एक जोड़ा एक जोड़ा सुंदर सा जूता बनाकर राजा के पाँवों में डाल दिया। वह राजा वह अब वह राज, राजा से थोड़ा चलने की प्रार्थना करने लगा। जूते पहनकर राजा ने कुछ दूर तक चलकर देखा, उसके पैरों में धूल का एक कण भी नहीं लगा। तो बूढ़े चर्मकार द्वारा बनाए गए उपाय से गरीब चंद की जान बच गई और इसी दिन उसी दिन से लोगों ने जूते पहनने प्रारंभ किया। तो यहाँ पर हमने देखा है कि जूतों के बारे में बताया गया है कि जूत, जूते कब से पहनना प्रारंभ किए थे, जब उस गरीब अमीर चंद ने पहनना शुरू किया था, ठीक है। तो ये थी आज की हमारी स्टोरी राजा के जूते, ठीक है। तो आज के लिए होमवर्क है आपका कि आप ये मौखिक प्रश्नों को करने का प्रयास करेंगे, ओके। Bye bye students.